हॉस्पिटल जब आप जाती हैं तो क्या पूछना चाहिए, क्या बात करना चाहिए, किन टॉपिक्स पे अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। YouTube mom को देखने वाली सभी प्रेग्नेंट मॉम्स को प्यार भरा नमस्कार। स्वागत है आप सभी का YouTube mom channel. Friends, hospital follow up के लिए तो आप जाती होंगी ना, तो हॉस्पिटल जब आप जाती हैं तो क्या पूछना चाहिए, क्या बात करना चाहिए, किन टॉपिक्स पे अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है, अक्सर आप भूल जाती हैं। तो बहुत ज़रूरी था कि इस विषय पर कुछ बात की जाए। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि जब आप हॉस्पिटल जा रही हैं तो किन किन चीज़ों को ध्यान में रखना है। कोशिश करें कि इसको नोट डाउन कर लें, अपने पर्स में रखें, अपने वॉलेट में एक स्लिप पे लिख लें ताकि आप भूलें ना। होलिस्टिक तरीके से आपका कंसल्टेशन, आप सभी विषयों पर चर्चा कर पाएँ और आपको एक अच्छा समाधान मिले कि अपनी प्रेगनेंसी में केयर कैसे करनी है, क्योंकि फिजिकली आप अपने डॉक्टर से ही मिलते हैं। साथ ही ये भी कहना चाहूँगी कि YouTube mom चैनल पे बहुत सारे डाइट टिप्स हैं जो कि प्रेगनेंसी के लिए है। ट्यूसडे स्पेशल एपिसोड में पोस्टपार्टम केयर के बारे में जानकारी लेकर आती हूँ आप सभी के लिए, तो इसलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। जब भी आप हॉस्पिटल जा रहे हैं तो आपके पास सबसे पहले अपने सारे रिपोर्ट्स, सारी जांचें होनी चाहिए जो कि आपके प्रेग्नेंट होते ही आपने कराई थी, वो सारे डॉक्यूमेंट्स, पूरी फाइल आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। 80-90% महिलाएं ज़रूर अपने पास रखती होंगी। अब बात आती है कि फिर वहाँ जाके हम डॉक्टर से क्या पूछें, क्या बात करें। कई महिलाओं को, कई पेशेंट्स को मैंने देखा है कि वो आते हैं, बैठते हैं, जो चीज़ें हम बताते हैं वो सुन लेते हैं और फिर वो चले जाते हैं, उनके पास कोई एक्स्ट्रा क्वेश्चन नहीं होता। कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं कि बच्चा चल नहीं रहा, बच्चे का कुछ पता नहीं लग रहा, बहुत नींद आती है, लेकिन उनके साथ जितनी प्रॉब्लम होती है वो कभी डिस्कस नहीं कर पाते। तो आप ऐसा ना, डेली रूटीन में अपने पास एक डायरी ज़रूर रखें ताकि अपने प्रेगनेंसी के एक्सपीरियंसेस को आप नोट करते जाएं उसमें, और अपने इश्यूज जैसे कि सुबह उठते नोजिया बहुत ज़्यादा हो रहा है, क्या फील हो रहा है, किस चीज़ को खाने से बढ़ रहा है और किस चीज़ को खाने से कम हो रहा है, ये भी ज़रूर मेंशन करें, क्योंकि हो सकता है कि आप भूल जाए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है 5 महीने तक ऐसा होता है, ब्रेन फॉग सा रहता है कि आप चीज़ें भूल जाते हैं, फॉरगेटफुलनेस होता है अर्ली प्रेगनेंसी में, तो आप भूल जाएं, लेकिन लिखा हुआ हमेशा आपको हेल्प करेगा। तो चीज़ें लिखें कि किस फूड को खाने से क्या प्रॉब्लम हो रही है, दिन के किस टाइम पे आपको क्या प्रॉब्लम होती है, आप कितना खाना ले रहे हैं, किस फ्रूट को खाने से दिक्कत आ रही है, कॉन्स्टिपेशन कब ज़्यादा परेशान करता है, आपके हार्ट रेट में कभी ब्रीथिंग में कोई इशू आ रहा है, जिस टाइम पे जो चीज़ हो आप वो सारी चीज़ लिखते रहें, लिखते रहें और अपनी डॉक्टर से जब भी आप मिलें ये चीज़ें आप डिस्कस कर सकते हैं। इसीलिए पूरे महीने शुरू में आप एक एक महीने पे फॉलोअप के लिए जाते हैं तो अपनी सारी ज़रूरी पॉइंट्स को लिखते जाएं, जिससे कि वहाँ आपको क्या बातचीत करनी है, क्या चर्चा करनी है आपको पता रहे, आपके पास एक रिकॉर्ड रहे। सपोज आपको सुबह खाली पेट के लिए कैप्सूल दिया गया है जिससे कि एसिडिटी, गैस और उल्टी उबकाई शांत होती है, लेकिन उससे भी आपको आराम नहीं हो रहा, तो इसे आपको लिख के रखना होगा। हो सकता है कि जब आप डॉक्टर के पास जाएं तो जाने में, आने में या फिर वहाँ भीड़ देखकर, लोगों को देखकर आप भूल जाएं अपनी बातें, तो उसे लिखकर ज़रूर रखें कि कोई दवा लेने के बाद, सपोज कोई सप्लीमेंट आप ले रहे हैं तो उसको कब लेना है, सही टाइम क्या है उसको लेने का, खाने के पहले, खाने के बाद, कितने देर बाद लेना चाहिए, किस चीज़ से लेना चाहिए। तो आपको अगर प्रॉब्लम हो रही है किसी दवा को खाने से जो कि आपके डॉक्टर ने आपको प्रिस्क्राइब की है, मोस्टली सप्लीमेंट्स ही दिए जाते हैं। सपोज कोई प्रोटीन आपको सजेस्ट किया गया है, कोई प्रोटीन पाउडर सजेस्ट किया गया है और आपको नहीं डाइजेस्ट हो रहा है, तो आप उसे ध्यान में रखें, आप उसे पूछें ताकि आपके डॉक्टर आपको सजेस्ट कर सके कि कोई और प्रोटीन आप ले लीजिए। और कुछ चीज़ें इतनी ज़रूरी होती हैं कि उसको आप फॉलोअप के लिए वेट ना करें, समय से पहले अपने डॉक्टर को फ़ोन करके या फिर अपॉइंटमेंट लेके जा करके क्लियर करें। हो सकता है कि आपको कोई स्लीप इशू हो, रात को नींद ना आना, तो आपको डॉक्टर आपसे पूछेंगे कुछ सवाल जो कि ज़रूरी हैं जानने के लिए कि आपकी प्रॉब्लम क्या हो सकती है स्लीप रिलेटेड, तो आपको सही सलाह देंगे। तो जो भी इश्यूज़ हैं, सपोज स्लीप रिलेटेड है तो स्लीप इश्यूज़ लिख लीजिए, पैरों में क्रैम्प आ रहा है, बैक में पेन हो रहा है, या फिर आपको रूटीन वर्क करने में इशू आ रहे हैं, तो उन सबको आप मेंशन करें। मेमोरी लॉस हो रहा है या कभी आपको बहुत ज़्यादा डिजीनेस लगता है, हाथ पैरों में झुंझुनाहट हो रही है, कई बार हाथ में पैरों में खुजली बहुत ज़्यादा चलती है, तो ये लीवर प्रॉब्लम का भी साइन होता है। तो ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें आप समझेंगे कि मुझे इचिंग हो रही है, स्वाभाविक है, मौसम बदलने से हो रही है, क्रीम अलग चेंज किया हो रही है, लेकिन कई बार ये सीरियस कंडीशन के साइन होते हैं। तो प्रेगनेंसी में एक भी चीज़ को अवॉइड नहीं करना और उनको नोट डाउन करना है, कब होता है, क्या खाने से होता है, ये सारी चीज़ें लिखते जाना है। क्योंकि प्रेगनेंसी अगर आपको लेट कंसीव हुई है, थर्टी प्लस है, थर्टी फाइव प्लस है, थर्टी फोर प्लस हैं आप, तो ऐसे में डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर का बहुत रिस्क रहता है। अगर आपको थायराइड है तो उसको भी आपको चेक पे रखना होगा। और ज़रा भी आपको सिम्टम बॉडी में लिथार्जी या फिर नींद बहुत ज़्यादा आना या फिर मेमोरी में कुछ इशू लगता है, लगता है कि मैं सुबह का शाम चीज़ें याद नहीं रख पा रही हूँ अच्छे से, तो आपको ज़रूर बात करनी चाहिए। आपके वज़न में किस तरीके से फ्लक्चुएशंस आ रहे हैं, इस पर भी आपको अपने डॉक्टर से बात करनी चाहिए। तो उम्मीद करती हूँ कि ये सारी चीज़ें आपकी आईज ओपन करेंगी, आप इन पे नज़र रखेंगी, क्योंकि ये सारी चीज़ें प्रेगनेंसी में ध्यान रखनी ही चाहिए। एक प्रेग्नेंट माँ ही अपनी इन सारी चीज़ों का ध्यान रख सकती है और आप भी इनका ध्यान रखें और अपने डॉक्टर के पास जब भी जाएं तो इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कशन ज़रूर करें। Thanks for watching.